नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gargi classes पर। मैं प्रशांत शर्मा आपसे भारत के जो प्रमुख समाचार पत्र हैं उनमें प्रकाशित किए गए एडिटोरियल्स पर डिस्कस करना चाहता हूं। तो इसी सीरीज़ में हम जो हमारी आज की क्लास के अंदर जो सबसे पहला जो टॉपिक हम ले रहे हैं Editorial Discussion पर, वो है एशिया प्रशांत क्षेत्र का महत्व और चुनौतियाँ। वैसे आपको इससे इस पर हम डिस्कस करें इससे पहले हम बता देता हूँ आपको कि ये जो Editorial Discussion होंगे वो मुख्य रूप से आईएएस की जो एग्ज़ाम है, इसके अलावा आरएएस के जो पेपर्स हैं उनके लिए, जो मेंस एग्ज़ाम जो हैं उनके लिए, या अदर जो स्टेट पीएससीज की एग्ज़ाम है उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और आपके लिए काफ़ी सहयोगी साबित होने वाले हैं। तो इसी क्रम के अंदर ये Editorial Discussion शुरू किया गया है, जिसके अंतर्गत हमारा जो आज का जो टॉपिक है वह है एशिया प्रशांत क्षेत्र का जो महत्व और इसकी चुनौतियाँ। तो इसके बारे में हम बात करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि वैश्विक जो महामारी कोविड नाइन्टीन है, इसके दौर में संपूर्ण विश्व एक बड़े परिवर्तन से गुजर रहा है और इस परिवर्तन के साथ ही विश्व की जो पर्यावरणीय परिस्थितियाँ भी बदल रही हैं। पर्यावरणीय परिस्थितियों के बदलने से यहाँ तात्पर्य है कि जो पर्यावरण के हैं उसके अंदर काफ़ी चेंजेज आ रहे हैं, जैसे कि नदियाँ साफ़ हो रही हैं, प्रदूषण का स्तर कम हो रहा है। तो ये सब जो पर्यावरणीय परिवर्तन हैं ये आ रहे हैं और इन परिवर्तनों से एशिया प्रशांत क्षेत्र भी बिल्कुल भी अछूता नहीं है। एशिया प्रशांत क्षेत्र इस प्रकार के परिवर्तनों का पहले भी साक्षी रहा है और इस जब इस क्षेत्र का जो नाम है परिवर्तित करके हिंद प्रशांत क्षेत्र भी कहा गया और भौगोलिक तौर पर अगर हिंद प्रशांत और प्रशांत महासागर के कुछ भागों को मिला करके जो समुद्र का जो हिस्सा बनता है उसे हिंद प्रशांत क्षेत्र के नाम से जानते हैं। जैसे हम आगे मैप में इसको थोड़ा और डिटेल से हम स्टडी कर पाएंगे। अब वर्तमान परिदृश्य के मुताबिक जो हिंद महासागर और जो प्रशांत महासागर उसके कुछ भागों से मिलकर बने इस समुद्री क्षेत्र के अंदर पर्यावरणीय प्रदूषण में कमी देखी गई है, बड़ी बात है, और जो कि समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र के लिए काफ़ी लाभदायक साबित हो रही है। और इस समय जू प्लैंकटेट्स की संख्या में भी वृद्धि, जो गिरावट हो रही है और इसके अलावा जो कोरल ब्लीचिंग है उसकी घटनाओं में भी कमी देखी जा रही है। जो मूंगे की चट्टानें हैं उनके अंदर जो उनका जो ब्लीचिंग है उसकी घटनाएं अब कम हो रही हैं। तो ये जो हमारा जो Editorial है उसके अंदर हम इसी क्षेत्र के रणनीतिक महत्व, इसकी जो इसमें भारत की भूमिका, इसके पर्यावरणीय महत्व, इसके सतत विकास लक्ष्यों के साथ में इसकी साम्यता और क्षेत्र की चुनौतियों का विश्लेषण करेंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ये समझना होगा कि हिंद जो महासागर क्षेत्र में इसकी जो भौगोलिक स्थिति क्या है। जैसे कि ये अपने नाम के अनुसार ही आप देख पा रहे हैं कि इसका जो नाम है हिंद प्रशांत क्षेत्र या जो इंडो पैसिफिक जो रीजन है उसे हम कहें तो हिंद प्रशांत क्षेत्र हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के कुछ भागों को मिलाकर के जो समुद्र का हिस्सा बनता है उसी को हिंद प्रशांत क्षेत्र कहा जाता है। और इस विशाल हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के सीधे जल ग्रहण क्षेत्रों के अंदर पड़ने वाले जो देश हैं उन्हें इंडो पैसिफिक देश या इंडो पैसिफिक कंट्रीज़ कहा जाता है। अब इसके अंतर्गत हम बात करें जो इसके ईस्टर्न जो अफ्रीकन कोस्ट हैं, यानी जो पूर्वी अफ्रीकी जो पूर्वी अफ्रीका के जो तटीय इलाके हैं, इसके अलावा इंडियन ओशन जिसे हम हिंद महासागर कहते हैं, तथा वेस्टर्न और सेंट्रल पैसिफिक ओशन, वेस्टर्न और सेंट्रल यानी जो एशिया जो प्रशांत महासागर का जो केंद्रीय भाग है, इसके अलावा जो उसका जो जो पश्चिमी भाग हम जिसे कह सकते हैं, वह सभी मिलाकर के इंडो पैसिफिक क्षेत्र बनाते हैं। और इसके अंतर्गत एक महत्वपूर्ण क्षेत्र जो दक्षिणी चीन सागर आता है वह भी है। अब उसको हम एक मैप में एक बार ठीक ठीक समझ लेते हैं। तो आप इस मैप को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको इसमें जो रीजन मिल मिल रहा है वो है, जैसे हमने बात की अभी इससे पहले कि ईस्टर्न अफ्रीकन कोस्ट, ये जो अफ्रीका महाद्वीप है इसका जो ईस्टर्न कोस्ट है यहाँ पर, ये जो इसका पूर्वी जो तट है, यहाँ से लेकर के आगे बढ़ते हैं हम जो हिंद महासागर का हिस्सा, और उसके अलावा जो जो प्रशांत महासागर है उसका जो दक्षिणी और उसका जो मध्य का जो भाग है, ये सभी मिलाकर के हिंद प्रशांत क्षेत्र का निर्माण करते हैं। ये ऐसा क्षेत्र है जिसमें अमेरिका अपनी वैश्विक स्थिति को पुनर्जीवित करने के लिए इसे अपनी भव्य रणनीति का एक हिस्सा मानता है, जिसे कि आप इस मैप में देख सकते हैं। यहाँ जो ये अमेरिका है, उत्तरी अमेरिका, इसके अंदर यूएसए, ये यूएसए, और ये जो यूएसए है इसकी जो सीधी जो तटीय सीमाएँ हैं वो इस इस, इस इंडो पैसिफिक रीजन से लगती हैं। तो यहाँ पर ये अपनी जो वैश्विक स्थिति है उसे और अधिक मजबूत बनाना चाहता है। लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पर इसी के साथ में इसी पैसिफिक ओशियन से चाइना की जो बॉर्डर है वो भी इससे सीधे तौर पर लगती है। तो यहाँ इसे अमेरिका को चाइना से सीधी चुनौती प्राप्त होती है और ये जो सीधी चुनौती मिलती है इसी वजह से अब यहाँ पर जो अमेरिका है वो अपने प्रभुत्व को बनाने में लगा हुआ है। जैसा कि अब आपको बता दें कि जो यूएस है वो काफ़ी लंबे समय तक इस क्षेत्र के अंदर एक आर्थिक और सैन्य दोनों जो फ्रंट्स हैं उन पर उसने कार्य किया, लेकिन अब वह पिछड़ने लग गया है। ये जो क्षेत्र है इसके अंदर उसने कार्य किया, लेकिन अब वो पिछड़ रहा है और अब इससे बना हुआ जो एक गैप बन रहा है, एक रिक्त स्थान बन रहा है इस क्षेत्र के अंदर, और उसे अब कोशिश की जा रही है चीन के द्वारा भरने की। चीन इसे भरने की कोशिश कर रहा है और चीन अपने जो संसाधन हैं उनके माध्यम से अब आगे आ रहा है और अपने जो नीतियाँ उनके माध्यम से आगे आ रहा है और इस क्षेत्र को, इस गैप को भरने की वो कोशिश भी कर रहा है।
इसके बारे में हम और बात करें तो जो एशिया प्रशांत क्षेत्र है, इस टर्म का प्रयोग सबसे भौगोलिक तौर पर तो काफ़ी लंबे समय से किया जा रहा है, लेकिन सबसे पहले वर्तमान में जो इस शब्द का जो प्रयोग है वो 2007 के अंदर अप, गुरप्रीत खुराना ने अपने एक लेख में, एक आर्टिकल में किया था। जो आईडीएसए था वो एक थिंक टैंक था जिसके अंदर ये इसका जो उल्लेख किया गया। इसके बाद में इंडिया के जो ऑफिशियल्स हैं, यानी भारत के जो राजनयिक हैं, उन्होंने इस टर्म का यूज़ किया। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने भी इस टर्म का यूज़ किया, फिर जापान के अधिकारियों ने इसका यूज़ किया और बाद में धीरे धीरे अब वर्तमान में अगर हम देखें तो यूएसए के जो ऑफिशियल्स हैं वो भी इसका यूज़ करते हैं। अब ये जो इंडो पैसिफिक रीजन है उसमें हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के जो देश हैं उनका सामरिक जो सामरिक और भू राजनीतिक महत्व इसके अंदर निहित है। जो ये जो देश ये कंट्री हैं, इन देशों का जो सामरिक और भू राजनीतिक महत्व इसमें है, अब कैसे है वो हम बात करते हैं। तो जैसे कि आप इसमें देखेंगे तो ये जो क्षेत्र है इसके अंदर ये जो छोट ये जो हिस्सा दिख रहा है, ये जो मिडिल पार्ट, ये है साउथ चाइना सी यानी दक्षिणी चीन सागर, और इसके अंदर चीन अपनी मनमानी करता है, अपनी मनमर्जी करता है। और अब चीन क्या कर रहा है, चीन अब यहाँ से ये जो इंडियन ओशियन है या जिसे हम हिंद महासागर कहते हैं, इसमें अपने प्रभुत्व को बनाने के अंदर लगा हुआ है, प्रभुत्व बढ़ाने की कोशिश कर रहा है और आने वाले समय के अंदर वह यहाँ पर भी इसी प्रकार की मनमानी कर सकता है। तो अपने रोब को बढ़ाने के लिए वह ऐसे कार्य कर रहा है और इसी को रोकने के लिए अब जो है ये जो इंडो पैसिफिक जो टर्म है वो यूज की जा रही है, क्योंकि चीन इस टर्म को बिल्कुल पसंद नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि जो हिंद महासागर और इसके अलावा जो प्रशांत महासागर के जो देश हैं वो चीन को रोकने के लिए अब एक साथ आने लगे हैं। और वो जो ये जो इनको एक साथ लाने का कार्य है, वो जो ये टर्म है इंडो पैसिफिक जो रीजन, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसके लिए काफ़ी काम कर रही है। तो अब हम इसके बारे में, आप इसको थोड़ा ध्यान से अगर इस मैप को देख रहे हैं तो आप इसकी जो महत्व है इसको आप समझ पा रहे होंगे, तो आपको डिटेल से इसमें समझ में आ जाएगा सब कुछ। आगे हम चलते हैं तो इसमें भारत की जो भूमिका है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। इस क्षेत्र में भारत की भूमिका क्या रहेगी, तो अपने नाम के अनुसार जो हिंद, जो प्रशांत, सॉरी, जो भारत जो है इस क्षेत्र का जो प्रमुख खिलाड़ियों में से एक है, और संयुक्त राज्य अमेरिका, इसके अलावा आसियान, जिसके बारे में हम मैप में अब फिर से हम डिस्कस करेंगे, आसियान, इसके अतिरिक्त जापान, कोरिया, वियतनाम, इन सभी देशों के साथ में भारत कई नौसैनिक अभ्यासों में शामिल हुआ है। इसके अलावा भारत इंडो पैसिफिक रणनीति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और वह पूर्वी एशियाओं के साथ व्यापार, आर्थिक विकास और समुद्री सुरक्षा में भागीदारी के लिए काफ़ी इच्छुक भी है।
इसी के अलावा भारत की जो है ये महाशक्ति की, की ओर बनने की ओर अग्रसर जो चीन है उसे भारत एक प्रतिस्पर्धात्मक चुनौती देना चाहता है, पेश करना चाहता है और इसके लिए इस क्षेत्र में चीन के प्रभाव को प्रतिसंतुलित करने के लिए भारत चाहता है कि अमेरिका उसकी मदद करे। अब अमेरिका उसकी मदद क्यों करेगा? क्योंकि अमेरिका इस बात को अच्छी तरह से समझता है कि हिंद जो क्षेत्र है, हिंद महासागर का जो क्षेत्र है, उसमें अगर चीन को कोई सीधी टक्कर दे सकता है तो वह केवल भारत ही है। इसलिए चीन के प्रभुत्व को कम करने के लिए वह भारत की सीधी सीधा सहायता करने को तैयार होगा। अब भारत के द्वारा एक जो नई मैरीटाइम रणनीति है उसे विकसित करना भी इसी का एक हिस्सा है, जिसके लिए हाल ही में भारत अमेरिका और जापान के साथ में नौसैनिक सैन्य अभ्यास इसी मैरीटाइम सुरक्षा रणनीति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसके अलावा भारत की जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी, भारत इससे पहले हम बात करें कि ये विभिन्न जो देश हैं उनके साथ में इस तरह के जो नौसैनिक अभ्यास हैं और इनके द्वारा भारत हिंद महासागर के अंदर एक बड़ा भागीदार बनने की कोशिश कर रहा है। इसके बाद में हम बात करेंगे भारत की एक्ट ईस्ट की पॉलिसी। इस पॉलिसी को समझने के लिए हम थोड़ा बैकग्राउंड में चलते हैं। तो बैकग्राउंड में हम देखेंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर जो तत्कालीन भारत के जो प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव, उनके द्वारा जो लुक ईस्ट पॉलिसी यानी जो पूर्व की ओर देखो की पॉलिसी शुरू की गई थी। अब इसे वर्तमान में दो नवंबर 2014 के अंदर जो भारत के जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, उनकी सरकार ने म्यांमार में एक आयोजित जो सेमिनार था उसमें लुक ईस्ट पॉलिसी को अब बदल करके एक्ट ईस्ट पॉलिसी के रूप में आगे बढ़ाया। यानी पहले का जो हमारा, हमारे जो देश का जो विजन था वह था लुक ईस्ट पॉलिसी यानी पूर्व की ओर देखो, लेकिन अब उसको थोड़ा बदल दिया गया है, उसे और अधिक इम्प्रूव करके एक्ट ईस्ट पॉलिसी यानी पूर्व की ओर काम करो। अब काम करने से तात्पर्य यहाँ पर जो पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी जो देश हैं उनके साथ में भारत के संबंधों को सुधारना और इसके लिए आसियान ग्रुप का विस्तार करना। अब इसमें जो इसके साथ ही भारत जो एपेक्स समूह के जो सदस्य हैं उसके, उसका सदस्य बनने का प्रयास भारत कर रहा है और इसके लिए उसके सदस्य देशों के साथ में भारत संबंधों को लगातार बेहतर बनाने का प्रयास कर रहा है। तो यह एक्ट ईस्ट पॉलिसी थी। इसके अलावा भारत सहित जो भारत सहित जो अंतर्राष्ट्रीय समुदाय दक्षिण चीन सागर में नेविगेशन की स्वतंत्रता, क्षेत्र में उड़ानों की स्वतंत्रता आदि भी चाहते हैं। यानी भारत भी इसका पक्षधर है, दक्षिण चीन सागर के अंदर इस प्रकार की स्वतंत्रताओं को वो चाहते हैं कि किसी प्रकार जो नॉन मिलिट्री नेविगेशन है उसे किसी प्रकार की कोई उसमें बाधा नहीं पहुंचाई जाए। और इसके अलावा यहाँ क्षेत्र में से जो उड़ानें हैं, जो सामान्य जो उड़ानें होती हैं जिन्हें हम नॉन मिलिट्री जो एविएशन कह सकते हैं, इस प्रकार की उड़ानों पर कोई रोक ना हो, तो इसमें जो चीन है वो अपनी जो मनमानी ना कर पाए। इसीलिए दक्षिण चीन सागर के अंदर जो स्वतंत्रताओं के बारे में भारत पक्षधर है। इसके अलावा इंडिया, यूएसए और जापान का जो स्थायी बुनियादी ढांचा परियोजना पर कार्य, इसी के तहत भा, जो भारत है अपने जो नए जो सहयोगियों हैं साउथ एशिया के नए सहयोगी के साथ में डिस्कस कर रहा है। और इसके अलावा भारत और नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश और साथ ही साथ अमेरिका जैसे देशों के साथ भी लगातार टच में है, उससे अपने जो डायलॉग्स है वो करते जा रहा है। और इसी पहल के तहत एशिया अफ्रीका डेवलपमेंट कॉरिडोर भी विकसित करने की एक जो बुनियादी ढांचा, स्थायी बुनियादी ढांचा परियोजना की क्षेत्र में एक कार्य कहा जा सकता है, जो कि चीन की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का एक सब्स्टिट्यूट माना जा सकता है। साथ ही भारत के द्वारा एकीकृत आसियान का समर्थन, भारत चाहता है कि जो आसियान कंट्रीज है वो एक रहें, उनके अंदर किन्हीं किसी प्रकार के गुटों का निर्माण ना हो और वो आपस के अंदर ना उलझें, तो भारत इसका समर्थन करता है और भारत हमेशा इसी का हिमायत रहता है। विशेषज्ञ ये मानते हैं कि जो चीन ने चीन जो है वो आसियान में फूट डालो और राज करो की नीति का प्रयोग कर रहा है, जो चीन के लिए काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद साबित होती है। इसलिए भारत इन्हें एक रखना, इन एकीकृत आसियान के बारे में इसको समर्थन करता है और इस इसके बारे में सोचता भी है। अब हम बात करते हैं नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी। भारत की जो पॉलिसी है वर्तमान में वो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो एक नई रणनीति है जिससे कि जो साउथ एशिया के जो क्षेत्र हैं उसके अंदर जो संतुलन बनाया जा सके। और साथ ही भारत जो ये जो क्षेत्र है इसके अंदर अपना जो प्रभुत्व है उसे लगातार बढ़ाने में लगा हुआ है। और जो अन्य जो देश हैं जैसे कि चाइना है, ऐसे देशों के जो प्रभुत्व को वह लगातार कम करने के प्रयास में लगा हुआ है। यही है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, जिसके तहत वह अपने जो पड़ोसी राष्ट्र हैं उनके साथ में अपने संबंधों को और अधिक बेहतर बनाने की ओर प्रयासरत है। क्षेत्रीय देशों के साथ चीन के विवाद भारत के लिए एक अवसर के रूप में देखे जा सकते हैं। क्षेत्रीय देश जिनके अंदर वियतनाम, फिलीपींस और सिंगापुर जैसे देश हैं जिनके साथ में चीन के विवाद चलते हैं, तो उन्हें जैसे कि आपने सबने सुना है कि शत्रु का जो शत्रु होता है वो दोस्त होता होता है। तो इसी पॉलिसी को यूज करते हुए भारत क्या करता है कि चीन के साथ जो जिन देशों का विवाद है उन्हें अपने साथ में लेकर के चीन पर एक मनोवैज्ञानिक दबाव भी बढ़ाने की कोशिश करता है। अब इस रीजन को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस रीजन को आप देखें तो यहाँ पर ये जो कुछ कंट्रीज़ हैं, ये म्यांमार है, थाईलैंड है, कंबोडिया, लाओस, वियतनाम, हनोई द्वीप है। इसके अलावा जो फिलीपींस हैं, फिलीपींस के अतिरिक्त जो मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, ये जो कंट्रीज़ आपने देखे हैं ये आसियान कंट्रीज़ कहलाते हैं। और इसके अलावा इसके अंदर डॉट्स के रूप में आपको छोटे-छोटे द्वीप दिखाई दे रहे हैं जो स्पार्टली आइलैंड्स और इसके अलावा पार्शियल आइलैंड्स, ये जो आप देख पा रहे हैं ये ये है स्पार्टली सेपरेटली आइलैंड्स, इसके पार्शियल आइलैंड्स हैं। ये जो द्वीप है इन्हीं पर विवाद है, इन्हीं को लेकर के जो स्थान जो पड़ोसी जो राष्ट्र हैं उनके साथ चीन का विवाद चलता है, जिसका फ़ायदा भारत को उठाना चाहिए। तो इस मैप को अगर आप देखेंगे तो ये जो आसियान कंट्रीज़ को प्रदर्शित करने वाला एक मैप है और साथ ही ये जो कॉरिडोर है इस कॉरिडोर को भी ये शो करता है। जैसे कि साउथ चाइना सी से आप देख पा रहे हैं कि इस प्रकार से समुद्री मार्ग निकलते हैं, यहाँ से निकलता है, ये निकलता है, खाड़ी ये खाड़ियाँ इनके माध्यम से ये मार्ग निकलते हैं, जिससे कि जो वैश्विक व्यापार किया जाता है। तो शायद इस मैप को देख करके आपको काफ़ी कुछ इसमें समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं हिंद प्रशांत क्षेत्र के अंदर भारत के समक्ष चुनौतियों की। तो इस क्षेत्र के अंदर सबसे बड़ी चुनौती है चीन की उपस्थिति और उसका आक्रामक रुख। चीन जो है अपने वन बेल्ट वन रोड पहल के माध्यम से विश्व की महाशक्ति के रूप में अपने को बदलने के लिए दुनिया भर के विभिन्न देशों के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर और कनेक्टिविटी पर भारी निवेश कर रहा है और उसकी इस पहल का जो उद्देश्य है हिंद प्रशांत क्षेत्र के अंदर अपने प्रभुत्व को स्थापित करना भी है। तो हमने जैसे कि पहला पॉइंट डिस्कस किया, अब इसी के लिए जो चीन की जो अब जो नीति है अगली, इसी संदर्भ में अगला जो स्टेप है चीन का वह स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स यानी मोतियों की माला की नीति। ये जो चीन की जो अपनी काल्पनिक नीति है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, उसके जरिए भारत को घेरने की रणनीति पर भी चीन चीन काम करता है। और उसके लिए चाइना क्या कर रहा है उसको हम थोड़ा एक मैप में एक बार समझ लेते हैं। ये जो मैप आप देख पा रहे हैं, इस मैप में आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो मैप है, इस मैप में आप देखेंगे तो इसके तहत जो मोतियों की माला जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है उस योजना में जो क्या करता है चीन अपनी परियोजना के तहत पाकिस्तान का जो ग्वादर पोर्ट है, पाकिस्तान का ग्वादर ग्वादर पोर्ट, उस पोर्ट को वह विकसित कर रहा है, उसमें भागीदार बना हुआ, प्रमुख भागीदार है। इसके तो यहाँ से वह पश्चिमी हिस्से में भारत को भारत के समक्ष अपनी उपस्थिति दर्ज करवाता है। इसके अलावा दक्षिण की ओर से भारत को घेरने के लिए वह श्रीलंका का यूज करता है और श्रीलंका के अंदर जो हम्बनटोटा जो पोर्ट है उसे पिछली श्रीलंकन सरकार ने श्रीलंका सरकार ने चीन के हाथों बेच दिया था। हालांकि आगे आने आने वाली सरकारों ने चीन के इस कदम की काफ़ी आलोचना भी, सॉरी जो श्रीलंका की जो पिछली सरकारें हैं उनकी काफ़ी इस कदम की आलोचना की और उन्होंने कहा कि ऐसा श्रीलंका की पिछली सरकारों को नहीं करना चाहिए था। लेकिन खैर जो भी है, अब वर्तमान में हम्बनटोटा पोर्ट है उस पर चीन का आधिपत्य है और उसे विकसित करने में चीन लगा हुआ है। इसके अलावा बांग्लादेश के अंदर हम बात करें चिटगांव जो बंदरगाह है वहाँ चीन की उपस्थिति मौजूद है। ये रणनीतिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण बंदरगाह है। इसके अलावा हम बात करते हैं म्यांमार के अंदर जो सितवे परियोजना है वो भी चीन की मोतियों की माला यानी स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स नीति का ही एक हिस्सा है। इसके अलावा जिबूती में तैयार किया गया चीन का जो पहले विदेशी नौसैनिक अड्डे और मालदीव के कई निर्जन द्वीपों पर उसके काबिज होने के बाद हिंद महासागर बीजिंग का भूसामरिक अखाड़ा बनता जा रहा है। आसियान के कुछ सदस्य देश चीन के प्रभाव में आसियान की एकजुटता के लिए एक बड़ा खतरा बना हुआ है। यानी बने अब जिन कंट्रीज़ की हमने बात की थी, हमने इससे पहले जो पिछले मैप में हमने देखा था, जैसे थाईलैंड थाईलैंड है, म्यांमार है, कंबोडिया, लाओस, ये चार कंट्रीज ऐसे हैं जो जो चीन के प्रभाव में कार्य करते हैं। उनकी जो एकजुटता है बड़ा खतरा है। ध्यान देने की बात है, ये विदित है कि चीन आसियान का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है और आसियान देश किसी भी स्थिति में उसे दरकिनार भी नहीं कर सकते हैं। ये एक बड़ी समस्या उन लोगों के लिए। इसलिए संभव है कि आसियान और चीन का जो समीकरण है भारत और आसियान संबंधों को प्रभावित कर सकता है। लेकिन इस तरह के जो स्ट्रेटजी चीन अपना रहा है तो भारत को भी इसके लिए एक अच्छी रणनीति की आवश्यकता होगी और उसी के तहत भारत की जो इसके अंदर भूमिका है उसके बारे में हमने अभी चर्चा की थी। तो अब हम इसके बारे में और अधिक चर्चा कर लेते हैं। तो जो आसियान है, आसियान ने स्वयं को तटस्थ भूमिका के रूप में रखा है। साथ ही जो आसियान अपना रुख भी स्पष्ट नहीं कर रहा है और Indo-Pacific रीजन के लिए वो अपने अपनी तरफ से कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई बयान जारी नहीं करता है। अब ऐसा करके वह चाइना को मतलब चाइना को अपने पक्ष में बनाए रखने की उसकी एक कोशिश है, क्योंकि अगर वह कोई डॉक्यूमेंट रिलीज़ करता है, कुछ ऐसा कुछ करता है, तो उससे सीधे सीधे चाइना को चुनौती मिलती है और चाइना इससे नाराज़ हो सकता है। इसलिए वो चाहता है कि चाइना उससे नाराज़ नहीं हो। आसियान का जो चौंतीसवां शिखर सम्मेलन है जो बैंकॉक के अंदर आयोजित किया गया था वर्ष 2019 में, पिछले वर्ष, तो उस दौरान उसने आसियान ने अपना रुख भी स्पष्ट किया। हालांकि काफ़ी समय से वह इस बात पर, ये जो मुद्दा है इस पर कुछ भी नहीं बोल रहा था, लेकिन बाद में उसने इस पर अपना जो रुख है वो स्पष्ट किया और आसियान जो outlook on the Indo Pacific नाम से एक अपना एक डॉक्यूमेंट जारी किया, जिसके अंतर्गत जो उसने कुछ अपने जो रुख हैं वो स्पष्ट किए हैं। इस क्षेत्र में जो चाइना और यूएसए के बीच में, जैसे कि हमने पहले देखा था, चीन और यूएसए के बीच में एक कड़ी प्रतिस्पर्धा इसमें चल रही है। तो आसियान नहीं चाहता है कि चीन और यूएसए के बीच में जो जो ये प्रतिस्पर्धा है वो बने, यहाँ पर ये जो क्षेत्र है चीन और यूएसए का कोई अखाड़ा बने, इसलिए वो इस उसने अपने जो इस डॉक्यूमेंट है इसके अंतर्गत यह मतलब बात रखी है। इसके अलावा इस क्षेत्र की जो अन्य प्रमुख शक्तियाँ हैं उनके लिए आसियान चाहता है कि वे जो शक्तियाँ हैं ये इसके जो निर्माणात्मक कार्य करें, न कि विध्वंसात्मक कार्य करें। आसियान जो कंट्रीज़ है यह चाहता है कि ये जो कंट्रीज़ है, चाहे वो इकोनॉमिक कंट्री जो शक्तियाँ हों, इसके अलावा चाहे वो मिलिट्री की शक्तियाँ हों या कोई आ, हम बात कर सकते हैं कि जो पॉलिटिकल जो पावर्स हैं वो सभी मिलकर के यहाँ पर डेवलपमेंट की बात करें, यहाँ पर प्रॉस्पेरिटी की बात करें, यहाँ पर जो स्थायी जो विकास हैं, यहाँ के जो व्यापार है, रोजगार, उस पर बात की जाए, इसके क्षेत्र के विकास पर, इंफ्रास्ट्रक्चर पर बात की जाए, यह चाहता है। आसियान चाहता है कि जो आसियान है वो खुद तटस्थ रहे और उसे केंद्र के अंदर रखा जाए, क्योंकि आप ये देख पा रहे हैं कि जो ये रीजन है, इस रीजन जो Indo-Pacific region है, एक सेकेंड, ये जो आप इस मैप में आप देख पा रहे हैं Indo-Pacific region, इस Indo-Pacific region के अंदर आप देखेंगे कि जो आसियान है वो बिल्कुल सेंटर के अंदर आ रहा है, बिल्कुल केंद्र में, और आसियान यही चाहता है कि उस पर फोकस रखा जाए। हालांकि जो आसियान है उसके द्वारा जारी किए गए जो डॉक्यूमेंट है उससे जारी होने से पहले सदस्य देशों के अंदर मतभेद भी थे, इसलिए इस घोषणा पत्र को बाध्यता मुक्त यानी अबाध्यकारी नॉन बाइंडिंग डॉक्यूमेंट रखा गया है। अर्थात इसके अंदर जो की गई घोषणाओं से जो देश संतुष्ट हैं वे इसके पक्ष में रहें, जो असंतुष्ट हैं वे अपनी अपना पक्ष है जो उस रख सकें। अब ये इसके पीछे क्या कारण है, क्योंकि सभी जो देश हैं, जैसे कि आपको बताया कि म्यांमार, बर्मा, लाओस, ये जो कंट्रीज़ हैं, ये चार जो देश हैं, कंबोडिया है, तो ये जो देश हैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि चाइना के, तो ये यही चाहेंगे कि ची, चीन से हमारे संबंध खराब ना हो। इस तो इसीलिए इसे नॉन बाइंडिंग रखा गया। इसमें यह कहा गया कि जो विभिन्न देश हैं उनके बीच में आपसी समझ और विश्वास और सहयोग का विकास किया जाए, जिससे सभी का लाभ हो। क्षेत्र के अंदर मौजूद जो शक्तियां हैं, चाहे वो आर्थिक शक्तियां हों या सैन्य शक्तियां हों, उन्हें अपने परस्पर भरोसा करने की आवश्यकता है और उन्हें जीरो सम गेम का उपयोग नहीं करना चाहिए। यानी जीरो सम गेम से तात्पर्य है एक का जो फ़ायदा और दूसरे का नुकसान। यहाँ पर वे चाहते हैं कि किसी को भी नुकसान नहीं हो, सभी को फ़ायदा ही हो। अब जैसे कि आसियान के अंदर जैसे हमने बात की, कुछ देश हैं वो जिनका झुकाव चाइना की तरफ है, जिनमें म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया जो कंट्रीज़ हैं, ये चीन के प्रभाव में काम करते हैं और ये चीन इनके अंदर बेल्ट एंड इन जो रोड इनिशिएटिव है इसके माध्यम से काफ़ी निवेश भी कर रहा है और इन ये काफ़ी गरीब कंट्रीज़ हैं, तो इसलिए इन्हें एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक के सहयोग की आवश्यकता होती है, जो कि चाइना के प्रभाव में कार्य करता है। इसके अलावा कुछ ऐसे देश हैं जिनसे चीन का जो सीधा सीधा जो विवाद है वो चलता रहता है, जिनके अंदर हम बात करें तो वियतनाम एक ऐसा कंट्री है, इसके अलावा सिंगापुर एक ऐसा कंट्री है जो कि जिसका चीन से विवाद चलता है। तो ये जो दे, देश हैं ये यूएसए के ग्रुप के अंदर शामिल होते हैं और ये चाइना का विरोध करते हैं। कुछ ऐसे देश हैं जो कि न्यूट्रल है, तटस्थ है, वो किसी भी ग्रुप के अंदर शामिल नहीं होते हैं, जिनमें इंडोनेशिया और मलेशिया का नाम लिया जा सकता है। इसके अलावा फिलीपींस, फिलीपींस एक ऐसा देश है जिसका वर्तमान में झुकाव चाइना की तरफ है, लेकिन वो सीधे-सीधे चाइना के साथ में नहीं जुड़ा हुआ है, उसका जो अमेरिका के साथ भी वैसे ही संबंध है। तो ये कुछ ऐसे समीकरण हैं जो कि आसियान के जो क्षेत्र हैं उसके अंदर काफ़ी हद तक एक संतुलन स्थापित करने का प्रयास करते हैं। और इसी के लिए आसियान ने क्या किया है कि अपने जो इस थर्टी फोर्थ जो समिट हुई थी समिट हुई थी उसमें एक कोड ऑफ कंडक्ट भी जारी किया गया था, जिसके जिसके अंदर चाइना और अन्य देशों के लिए जो व्यवहार है उसके लिए इसके अंदर कुछ बातें की गई हैं। अब हम बात कर लेते हैं हिंद प्रशांत क्षेत्र के जो महत्वों के बारे में। तो इसके हम विभिन्न जो महत्व हैं, जैसे कि इसका आर्थिक महत्व है, इसका रणनीतिक महत्व है, इसका पर्यावरणीय महत्व है, इनके बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले हम एक बार क्वाड की अवधारणा के बारे में बात कर लेते हैं। जो क्वाड है वो स्वतंत्र और खुले और समृद्ध हिंद प्रशांत क्षेत्र को सुरक्षित करने के लिए चार देशों के साथ उद्देश्य के रूप में पहचाना जाता है। जैसे कि हमने पिछले जो हमने इसमें पढ़ दिया, छोड़ दिया था ये टॉपिक क्वाड की अवधारणा, तो इसको साझा को उद्देश्य रूप से जो स्क्वाड है उसको स्वतंत्र, खुले और समृद्ध हिंद प्रशांत क्षेत्र को सुरक्षित करने के लिए चार देशों के साझा उद्देश्य के रूप में पहचाना जाता है। यह संकल्प के रूप में क्वाड का जो गठन है वर्ष 2007 के अंदर भारत, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा समुद्री आपदा के समय बड़े पैमाने पर राहत और पुनर्वास संबंधी कार्यों में सहयोग के लिए किया गया था। लगभग एक दशक तक यह निष्क्रिय रहे। ये क्वाड के जो देश हैं वो एक दशक तक कोई कार्य नहीं करते रहे, लेकिन इस समूह को वर्ष 2017 के अंदर पुनर्जीवित भी किया गया। क्वाड के क्वाड को जो नियम आधारित आदेश को ध्यान में रखते हुए पुनर्जीवित किया गया ताकि नेविगेशन और ओवरफ्लाइट की स्वतंत्रता, इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय नियम का सम्मान, कनेक्टिविटी का प्रसार, समुद्री सुरक्षा को सहयोग इसके जो मुख्य तत्व के रूप में पहचान मिल सके। इनमें अप्रसार और आतंकवाद जैसे मुद्दों को भी शामिल किया गया है। तो क्वाड है उसके बारे में हम किसी और Editorial में और भी डिटेल से चर्चा करेंगे। तो ये इसकी अवधारणा रही। इसके अलावा एक टॉपिक इसमें है एशिया प्रशांत व्यापार समझौता, एपीटीपी। जो एपीटीपी है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो एशिया प्रशांत जो व्यापार समझौता है ये यूएन एस्कैप यानी United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific के अंतर्गत एक विशिष्ट पहल है, जो क्षेत्र के जो विकासशील राष्ट्र हैं उनके बीच में जो टैरिफ रियायतें हैं उनके आदान प्रदान के माध्यम से व्यापार में विस्तार के लिए एक नीति है, एक समझौता है, जिससे कि जो क्षेत्रीय जो विकासशील देश हैं वो और अधिक तेज़ी से आगे बढ़ सके, उन अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ को और अधिक बढ़ा सकें। तो इस तरह से हमने हिंद प्रशांत रणनीति के बारे में बात की। अब हम बात करेंगे इसके आर्थिक महत्व के बारे में। तो वर्तमान में जो इंडो पैसिफिक क्षेत्र है उसमें 38 देश शामिल हैं। ध्यान देने की बात है, इंडो पैसिफिक जो कंट्री है उसके अंदर 38 देश शामिल हैं, जिनके अंदर विश्व अड़तीस जो देश हैं वो विश्व के कुल जो सतही जो क्षेत्रफल यानी जो विश्व का कुल स्थलीय भाग है उसके लगभग चौवालीस प्रतिशत भाग पर फैले हुए हैं। इसके अलावा विश्व की लगभग पैंसठ प्रतिशत जो आबादी है वो इस क्षेत्र के अंदर निवास करती है। जो विश्व वैश्विक जो जीडीपी है उसके अंदर बासठ प्रतिशत का योगदान भी सीधे सीधे तौर पर देती है और साथ ही विश्व के व्याप जो व्याप जो माल व्यापार है उसके छियालीस प्रतिशत भाग में उस योगदान देती है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं इसका आर्थिक महत्व काफ़ी ज़्यादा है। इस तथ्य से यह स्पष्ट हो जाता है कि जो इनमें उपभोक्ताओं को लाभ पहुंचाने वाले जो क्षेत्रीय व्यापार और निवेश के अवसर पैदा करने हेतु सारे घटक मौजूद हैं। इस क्षेत्र के जो भू आर्थिक प्रतिस्पर्धा पर भी जोर पकड़ रही है, जिसमें दुनिया की जो सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्थाएं हैं इनकी और बढ़ता हुआ सैन्य खर्च, नौसैनिक क्षमताएं, प्राकृतिक संसाधनों को लेकर के गलाकाट प्रतिस्पर्धा में ये शामिल हैं। तो इस तरह से आप इसके आर्थिक महत्व के बारे में समझ पाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं इसके रणनीतिक महत्व के बारे में। तो हिंद प्रशांत क्षेत्र है वो हाल ही के वर्षों के अंदर भू राजनीतिक रूप से विश्व की विभिन्न शक्तियों के मध्य कूटनीतिक और संघर्ष का एक नया मंच बन चुका है। जैसे कि हमने बात की थी अभी यूएसए और चाइना के बीच जो होने वाले टकराव के बारे में, तो साथ ही ये जो क्षेत्र अपनी अवस्थिति के कारण भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया। इसकी जो सिचुएशन वो इस प्रकार से है, वैश्विक जो भूगोल के अंदर हम देखें इसकी सिचुएशन काफ़ी महत्वपूर्ण है। वर्तमान में जो वैश्विक व्यापार है उसका जो पचहत्तर प्रतिशत वस्तुओं का आयात निर्यात आदान प्रदान जो है वो इसी क्षेत्र के माध्यम से होता है, यानी सेवेंटी फाइव परसेंट जो व्यापार है उस पर इसकी पकड़ बनती है। तथा हिंद प्रशांत क्षेत्र से जुड़े हुए जो विश्व बंदरगाह के सर्वाधिक व्यस्त बंदरगाहों में शामिल है। जो हिंद प्रशांत क्षेत्र के अंदर जो वेस्ट जो बंदरगाह हैं वो विश्व के सबसे ज़्यादा व्यस्त बंदरगाहों में काउंट किए जाते हैं। इसके अंतर्गत अंतर्गत एक महत्वपूर्ण क्षेत्र आता है दक्षिणी चीन सागर। यहाँ आसियान के जो देश हैं और चीन के मध्य लगातार विवाद चलता रहता है। दूसरा महत्वपूर्ण क्षेत्र है मलक्का का जल डमरू मध्य, जो इंडोनेशिया के पास में स्थित है और यह जल डमरू मध्य रणनीतिक और व्यापारिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे कि हमने पिछले जो मैप में हमने देखा था इसको, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण जो एरिया बनता है व्यापारिक दृष्टि से। गुआन आइलैंड, मार्शल आइलैंड रणनीतिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसके अलावा जो लाल सागर है, इसके अलावा अदन की खाड़ी, फारस की खाड़ी, ये ऐसे क्षेत्र हैं जहां भारत का जो तेल व्यापार होता है और यहाँ पर हाइड्रोकार्बन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। सेशेल्स और मालदीव्स भी इन हिस्सों के अंतर्गत काउंट किए जा सकते हैं। तो ये थे इसके रणनीतिक महत्व। अब हम बात कर लेते हैं इसके पर्यावरणीय महत्व के बारे में। हमने आर्थिक महत्व पर चर्चा की, रणनीतिक महत्व पर की, और अब इसके पर्यावरणीय महत्व के बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो हिंद प्रशांत क्षेत्र के अंदर जो अड़तीस देशों के जो निवासियों के लिए ये एक आजीविका एक आजीविका का एक प्रमुख स्रोत भी है, जो क्योंकि यहाँ के जो लोग हैं वो मत्स्य पालन और अन्य जो समुद्री संसाधन है उनका उपयोग करते हैं और उसके माध्यम से अपना जीवन यापन करते हैं। ध्यान देने की बात है कि जो विश्व व्यापार का जो 75 परसेंट वस्तुओं का आदान प्रदान इस क्षेत्र से जब हो रहा है तो परिणाम स्वरूप जो मालवाहक जो जहाज़ हैं उनके द्वारा ऑयल वेस्ट के निपटान से इस समुद्री क्षेत्र का जो पर्यावरण है काफ़ी प्रदूषित हो जाता है, क्योंकि जब इधर से जो जहाज़ गुजरते हैं तो अपने जो अपशिष्ट हैं उन्हें इसी समुद्र के अंदर, ऑयल वेस्ट है उसे इसी समुद्र के अंदर डाल देते हैं, जिससे कि समुद्री जीव जंतुओं की बड़े पैमाने पर मृत्यु हो जाती है और समुद्रिक जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो काफ़ी असंतुलित हो जाता है, काफ़ी गड़बड़ा जाता है। अब ऐसा कम हो रहा है। वैश्विक महामारी महामारी कोविड नाइन्टीन के कारण हिंद प्रशांत क्षेत्र के अंदर स्थित जो देशों में औद्योगिक गतिविधियां बंद हैं, इससे इन देशों से निकलने वाली जो नदियां हैं उनमें प्रदूषण की मात्रा भी कम हो गई है। परिणाम स्वरूप समुद्री जल के अंदर जो घुलित ऑक्सीजन है उसमें भी काफ़ी वृद्धि हुई है, उसका स्तर बढ़ गया है, जिस जो कि समुद्री जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसके लिए काफ़ी एक पॉजिटिव संकेत माना जा सकता है। समुद्री पर्यावरण का जो सतत संरक्षण विकास लक्ष्य चौदह के साथ में साम्यता स्थापित भी करता है, प्रदर्शित करता है, जिसमें जलीय जीवों की जो सुरक्षा और इसके अलावा महासागरों और समुद्री संस्थानों का संरक्षण और उनके संवहनीय उपयोग का प्रावधान है। तो इस इस प्रकार से हमने इसके पर्यावरणीय महत्वों के बारे में चर्चा की। अब हम अंत में इसके निष्कर्ष पर आते हैं। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे, हिंद प्रशांत क्षेत्र जो है वो आर्थिक और रणनीतिक रूप से वैश्विक महत्व के केंद्र के रूप में उभर रहा है। यदि इस क्षेत्र के हितधारक एक खुले नियम आधारित व्यवस्था को मजबूत करने के लिए कार्य नहीं करते हैं तो सुरक्षा की जो स्थिति है बिगड़ती रहेगी, जिसका प्रभाव दुनिया भर पर पड़ना संभावित है। क्योंकि हमने इस जो टॉपिक के अंदर जो डिस्कशन किया उसके अंदर हमने इस चीज़ को अच्छी तरह समझ लिया है कि एक जो क्षेत्र है काफ़ी महत्वपूर्ण है पूरे वैश्विक दृष्टिकोण से देखा जाए। वर्तमान में जो जापान है, इसके अलावा भारत, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, जिन्होंने मिलकर के क्वाड जो की स्थापना की है, उनके बीच सुरक्षा और सहयोग तेज़ी से बढ़ रहा है। 2017 से जैसे कि हमने बात की, इसको पुनर्जीवन भी मिला है। तो संपूर्ण हिंद प्रशांत क्षेत्र में समृद्धि और स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए इस सहयोग को आगे बढ़ाने का अब समय आ गया है। तो यह था हमारा आज का जो एडिटोरियल जो द हिंदू में प्रकाशित हुआ था, और इसके जो प्रमुख बिंदुओं के बारे में हमने चर्चा की, इसके जो विभिन्न महत्व, इसके आर्थिक, रणनीतिक, सामरिक जो महत्व हैं, पर्यावरणीय महत्व, इनकी चर्चा की। इसके अलावा हमने इसके अंदर जो भारत की भूमिका, भारत के समक्ष जो चुनौतियां हैं उनके बारे में हमने डिटेल से चर्चा की है। तो अब इस आधार पर हमारा आज का जो प्रश्न बनता है वो है, हिंद प्रशांत क्षेत्र से आप क्या समझते हैं और इस क्षेत्र में भारत की जो भूमिका है उसका उल्लेख करते हुए आप इसका महत्व बताइए। आपको जो ये जो क्वेश्चन है ये मेंस के हिसाब से इसको 200 से 225 या हम कहें 250 शब्दों के अंदर आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। तो इसी के साथ हमारी आज की जो जो एडिटोरियल क्लास है वो कंप्लीट होती है। Thank you. साथ ही मैं आपसे ये कहना चाहता था कि एडिटोरियल्स की जो एक क्लास है इससे संबंधित कोई भी आपके फीडबैक हैं, आपके सुझाव हैं, वो आमंत्रित हैं। आप इसके लिए हमारे जो वीडियोज़ हैं उसके कमेंट सेक्शन में जा कर के कमेंट कर सकते हैं और आप अपने जो अमूल्य सुझाव हैं वो हम तक पहुंचा सकते हैं। Thank you.